क्या हालचाल दोस्तों, कैसे हो आप सब। भाई कुछ साल पहले मैंने एक ऐसा backpack लिया था जिसका वीडियो आपको ऑलरेडी चैनल पे देखने मिल जाएगा। वो काफी स्मार्ट था, देखने में बढ़िया था, मिनिमल था, लेकिन वो backpack ना थोड़ा सा पुराना हो गया है और अब टाइम आ चुका है एक न्यू backpack लेने का जो उस backpack से भी ज्यादा स्मार्ट हो, स्पेसियस हो और साथ में मुझे ना कंपार्टमेंट बहुत ज्यादा पसंद है, यानी हर छोटी छोटी चीजों के लिए अलग से चैन, पॉकेट्स या फिर कंपार्टमेंट हो। और पुराने वाले Bag में स्पेस थोड़ा सा कम था, तो मान लीजिए अगर मुझे कहीं 2-3 दिनों के लिए ट्रैवल करना हो तो उस Bag में स्पेस थोड़े से कम पड़ जाते थे। और जो मुझे न्यू backpack चाहिए वो ऐसा Bag हो जो स्पेसियस तो हो लेकिन साथ में बहुत ज्यादा बड़ा या फिर हैवी ना लगे। तो बहुत रिसर्च करने के बाद में मुझे मिला एक ऐसा backpack जो कि काफी स्पेसियस है और साथ में बहुत ही इनोवेटिव है। 14 लीटर कैपेसिटी, बहुत सारा स्पेस और बहुत सारे कंपार्टमेंट भी है और पूरे 35 features के साथ में आने वाला ये है Zingaro की तरफ से एक ऐसा इनोवेटिव एंड Travel Backpack जिसमें आज हम इतनी सारी चीजों को रख के देखेंगे कि क्या इतनी सारी चीजें आसानी से इस backpack में आ जाती है या फिर नहीं। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि कभी कभी मुझे 2-3 दिनों के लिए ट्रैवल करना पड़ जाता है, तो ऐसे में जिन जिन चीजों को मैं यूज करता हूं बाहर जाने के लिए वो सारी चीजें मैंने यहाँ पे जमा कर लिया है, जिसमें laptop, tablet, note, card, glasses, small diary, pen, pen drive, earbuds, hard drive, charger, mouse, bottle, shoes, दो जींस, एक शर्ट, एक टी शर्ट, अंडरगारमेंट और ऐसे ही जितनी भी जरूरत की चीजें वो सारी चीजें मैंने यहाँ पे रख ली है। और इन्हें भाई इस Bag में रख के देखेंगे क्या अच्छे से और कंपार्टमेंट वाइज ये सारी चीजें इस Bag में आ पाएंगी या फिर नहीं। वैसे इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स अवेलेबल है और मेरे पास यहाँ पे इसके दो कलर्स है, एक है ये ब्लू वाला और एक है ये ब्लैक वाला, और स्पेशली ये ब्लू वाला काफी ज्यादा सही लग रहा है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूंगा इस backpack के डिजाइन एंड क्वालिटी के बारे में और साथ में आप सभी को एक ओवरव्यू देता चलूंगा कि भाई क्या क्या चीजें आपको यहाँ पे देखने मिलती है, कैसे कैसे कंपार्टमेंट है, कितने चैन है और कितने सारे स्टोरेज आपको इसके अंदर देखने मिलते हैं। तो गाइज ये है हमारा Bag ब्लू कलर वाला और जैसे कि आप देख सकते हैं क्वालिटी काफी बढ़िया आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है। फ्रंट साइड में आपको यहाँ पे दो चैन यहाँ पे देखने मिल जाएंगे और बॉटम में भी एक है जिसके बारे में थोड़ी देर में बताऊंगा। सबसे पहले तो भाई इसे ओपन करने पे आपको कुछ इस तरीके का अच्छा खासा स्पेस देखने मिल जाता है जहां पे आप बहुत सारी छोटी छोटी चीजें रख सकते हैं। बाकी इस वाले चैन के अंदर जैसे आप ओपन करेंगे तो आपको इनसाइड कुछ छोटे छोटे पॉकेट्स देखने मिल जाएंगे जिसमें आप बहुत ही कीमती चीजें रख सकते हैं, चाहे फिर वो आपका मनी वगैरह हो गया। साथ में एक छोटा सा होल्डर भी आपको यहाँ पे लॉक करने के लिए दिया गया है। साथ में यहाँ पे फ्रंट में आपको Zingaro की ब्रांडिंग देखने मिलेगी विद लोगो जो कि रेडियम का है, यानी ये नाइट में या फिर डार्क लाइट में शाइन करता है। और ये सेम चीज आपको यहाँ पे इनके होल्डर पे भी देखने मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। बाकी टॉप में जो आपको चैन देखने मिलता है ना, इसे ओपन करते साथ ही इसमें आपको बहुत बड़ा स्पेस देखने मिल जाएगा क्योंकि इसके अंदर आपको कुछ चीजें देखने मिल जाती है। तो एक एक करके इन्हें निकाल लेता हूँ इसके अंदर से और ये कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखा दूं, इतना बड़ा आपको यहाँ पे स्पेस देखने मिल जाएगा इसके अंदर, यानी ये डीपली कुछ इस तरीके का चले जाता है और इसके अंदर आपको दो चीजें देखने मिल जाती है। एक तो ये है जो कि आपके Bag के लिए कवर है, यानी ये जो आपका Bag है वो वाटर रेजिस्टेंट तो है, लेकिन इसके अलावा रेन में इसे प्रोटेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे फुल्ली एक कवर देखने मिल जाता है जिसे आप इजिली इसके ऊपर लगा सकते हैं और ये फुल्ली आपके Bag को कवर कर लेता है। साथ में ये जो सेकंड वाला यहाँ पे पाउच है वो एक्चुअली अंडरगारमेंट या फिर जिनको आपने वॉश कर दिया है उसे आप इसके अंदर रख सकते हैं और भाई इसे खोल के दिखा देता हूँ, काफी अच्छा खासा आपको पे स्पेस देखने मिल जाएगा। तो ये भी आपके Bag के अंदर ही आ जाता है और इसके साथ में यहाँ पे इंक्लूडेड दिया गया है और छोटी छोटी चीजों का काफी अच्छा यहाँ पे ख्याल रखा गया है। बाकी टॉप में आपको एक होल्डर दिया गया है इसे होल्ड करने के लिए और साथ में भाई आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में भी कुछ इस तरीके का एक होल्डर दिया गया है, यानी अगर आप Bag को टांग करके थोड़ा से थक चुके हैं, आपके कंधे थक गए हैं, तो आप इसे कुछ इस तरीके से कैरी भी कर सकते हैं, जैसे कि नॉर्मली हम सूटकेस वगैरह को कैरी करते हैं उस तरीके से। बाकी राइट साइड की बात करूँ तो आपको यहाँ पे एक चैन देखने मिल जाएगा जिसे सिंपली आपको ओपन करना है और इसके अंदर आपको बॉटल होल्ड करने के लिए एक अलग से कंपार्टमेंट देखने मिल जाएगा और इजीली इसके अंदर अच्छे खासे साइज का एक बॉटल आ जाता है। और जब भी आपको बॉटल नहीं रखना है तो इसे सिंपली अंदर कर दीजिए और इस चैन को बंद कर दीजिए। जैसे कि मैंने बोला था कि भाई मुझे ऐसा Bag चाहिए जो कि भाई हैवी ना लगे, बड़ा ना लगे, मिनिमल लगे, तो वो चीज़ यहाँ पे काफ़ी अच्छे से हो जाती है। अब बात करते हैं, मैंने यहाँ पे टॉप की, राइट साइड की, लेफ्ट साइड की बातें कर ली। अब यहाँ पे बात करते हैं बॉटम की। ये वाला पार्ट आपको दिख रहा होगा, एक्चुअली ये जो पूरा Backpack है वो है 35 लीटर का, लेकिन इसे आप यहाँ पे थोड़ा सा एक्सटेंड कर सकते हैं और 40 लीटर कैपेसिटी बना सकते हैं। बॉटम वाले इस चैन को आपको सिंपली कुछ इस तरीके से ओपन करना है और जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक और एरिया देखने मिल जाएगा जहाँ पे आप अपने शूज़ को ईजिली रख सकते हैं और 11 नंबर तक के शूज़ इसमें ईजिली आ जाते हैं। इतना बड़ा एरिया आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। तो मान लीजिए अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं 2-3 दिनों के लिए तो आप अपने शूज़ वगैरह को भी कैरी कर सकते हैं इसके अंदर ईजिली, चाहे फिर वो फॉर्मल हो गया या फिर स्पोर्ट्स शूज़ वगैरह हो गया, कैजुअल हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें इसमें आ जाएगी आराम से। इसके अलावा जैसे आप इसके बैक साइड में जाएंगे तो आपको कई सारी चीज़ें यहाँ पे देखने मिल जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसका ये वाला पार्ट है वो आपको यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट देखने मिल जाता है, बहुत ही सॉफ्ट पैड्स देखने मिल जाते हैं आपके शोल्डर के लिए और साथ में इसे होल्ड करने के लिए। बाकी इसके अलावा इन साइड आपको यहाँ पे ट्रॉली वगैरह में होल्ड करने के लिए वाला स्ट्रैप देखने मिल जाता है, यानी आप ट्रॉली में इसे कुछ इस तरीके से अटैच कर सकते हैं। और साथ में आपको यहाँ पे एक हिडन चैन देखने मिल जाएगा जिसके अंदर आपको अच्छा खासा लेफ्ट साइड और राइट साइड में स्पेस देखने मिल जाता है, यानी आप यहाँ पे अपने कीमती या फिर जो इंपॉर्टेंट चीजें हो गई जैसे कि पासपोर्ट वगैरह वो यहाँ पे रख सकते हैं, ताकि अगर आप जल्दी जल्दी में कहीं निकल रहे हैं तो आपका पासपोर्ट इसके अंदर ही रहे। और इसके अलावा जो शोल्डर के लिए ये दोनों चीजें हैं, यहाँ पे आपको ये कट्स पॉकेट देखने मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं ईजिली इसके अंदर मेरा फिंगर चला जा रहा है और यहाँ पे आप अपने ATM card वगैरह या फिर नोट्स वगैरह हो गए उन्हें ईजिली रख सकते हैं। और साथ में आपको यहाँ पे एक चैन वाला कंपार्टमेंट देखने मिल जाता है। मोस्टली आप अपने कार्ड, पैसे वगैरह को ईजिली रख सकते हैं। तो भाई छोटी छोटी चीजों का ना यहाँ पे काफी अच्छे से ध्यान दिया गया है। और साथ में ये वाला जो स्ट्रैप है यहाँ पे आप सनग्लासेस वगैरह को टांग सकते हैं। तो भाई जैसे कि मैंने आपको बोला छोटी छोटी चीजों का काफी अच्छे से ध्यान दिया गया है और इन सभी के साथ में जो उनकी क्वालिटी है भाई वो आपको यहाँ पे काफी बढ़िया देखने मिल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। वैसे अगर चौड़ाई की बात करूँ तो कुछ इतना चौड़ा आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। और अब इसे ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने इसका फर्स्ट वाले कंपार्टमेंट को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है। और ये वाला जो पार्ट था जैसे कि मैंने आपको बताया रेन कवर और वॉशेबल क्लोथ के लिए जो यहाँ पे पाउच था वो इसके अंदर रखा हुआ था, तो इसे कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे फुल्ली ओपन कर सकते हैं। और इस वाले पार्ट में आप यहाँ पे अपने फेस वॉश वगैरह या फिर जो आपके परफ्यूम वगैरह हो गए उन्हें आप यहाँ पे अच्छे से रख सकते हैं। ये वाला लॉकिंग एरिया है वो इस चीज के लिए, यानी अगर आपने वॉशेबल क्लोथ अपने इसके अंदर रखे हुए हैं तो आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसे लॉक कर सकते हैं और इसे इस तरीके से बंद करके अंदर रख सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें भाई अच्छे से यहाँ पे मैनेज की गई है। अब ये तो रहा टॉप वाला एरिया। अब जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे फुल्ली एक सूटकेस जैसा एरिया देखने मिल जाता है।
टन, जैसे कि आप देख सकते हैं भाई काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पे स्पेस देखने मिल जाएगा और इसके अंदर आप अपने क्लोथ्स को अच्छे से रख सकते हैं। यानी मोस्टली क्या होता है जब हम ट्रैवल करते हैं अपने कपड़ों को अगर इसके अंदर रखते हैं तो जो उसका इस्त्री होता है, प्रेस होता है, वो ख़राब हो जाता है। लेकिन यहाँ पे भाई आप अच्छे से फुल फ्लेज अपने कपड़ों को अच्छे तरीके से रख सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पे इस वाले चैन में अलग से अंडरगारमेंट रखने के लिए एक स्पेस देखने मिल जाता है, यानी आपके कपड़ों के साथ में वो नहीं रहेगा, अलग से आपको एक एरिया भी देखने मिल जाता है। तो वैसे तो आपको यहाँ पे एक और दो बड़े कंपार्टमेंट देखने मिलते हैं, लेकिन इस एक के अंदर आपको यहाँ पे दो हिडन कंपार्टमेंट देखने मिल जाएंगे, एक अपर साइड और इसके अंदर साइड वाला क्लोथ्स के लिए। बाकी अब बारी है लास्ट वाले कंपार्टमेंट की और यहाँ पे भाई काफी अच्छे से मैनेज करके आपको बहुत सारे स्पेस दिए गए हैं। ऑलराइट, तो दो एरिया से, एक है ये वाला और एक है ये वाला। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें आप यहाँ पे इजिली अपने टैबलेट को रख सकते हैं इस वाले पार्ट में, पीछे वाले पार्ट में आप अपने Laptop को रख सकते हैं। और ये जो इसका कुशन है, अंदर जो पैड है, वो आपको काफी अच्छी और काफी मोटे क्वालिटी का देखने मिलता है। नॉर्मली क्या होता है ना, Laptop वाले Bag में ये काफी पतला होता है, तो इन केस अगर थोड़ा सा प्रेशर आ रहा है या फिर आपका Bag गलती से गिर गया तो भाई ऐसे में ये आपके Laptop को काफी सेव करेगा। और आप चाहे तो भाई यहाँ पे एक बड़ा सा स्पेस देखने मिलता है जिसके अंदर आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को इसके अंदर रखा था। और इस वाले चैन को ओपन करके आप अपने चार्जर वगैरह या फिर ईयरफोन्स वगैरह या फिर जितने भी वायर वाली चीजें उनको अलग से रख सकते हैं, ताकि वायर के साथ में बाकी की चीजें मर्ज ना हो, अटैच ना हो और आपको बार बार उन्हें अलग ना करना पड़े। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारे अलग अलग पॉकेट्स, काफी सारे कंपार्टमेंट आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप अपने पावर बैंक को रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक्चुअली अपने माउस को रखा हुआ है, आप किसी और गैजेट्स को रख सकते हैं, जो भी एक आपके पास समझ लीजिए इस साइज के जितने भी गैजेट्स हो गए उन्हें आप यहाँ पे रख सकते हैं। साथ में क्योंकि जो मेरा हार्ड ड्राइव है उसे भी मैं कैरी करता हूँ, तो उसके लिए यहाँ पे एक कंपार्टमेंट दिया गया है जहाँ पे इजिली मैं अपने हार्ड ड्राइव को रख सकता हूँ। साथ में अगर आप पेन वगैरह कैरी करते हैं तो उनके लिए एक अच्छा खासा स्पेस दिया गया है, यहाँ पे अपने पेन को रख लीजिए। और एक छोटा सा पॉकेट आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा जिसमें आप अपने पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड वगैरह कैरी कर सकते हैं। और इस पॉकेट का एडवांटेज ये है कि ये घूमेगा नहीं और आपको अपने मेमोरी कार्ड को बहुत सारी चीजों के बीच में ढूंढना नहीं पड़ेगा। बाकी इसके अलावा आपको यहाँ पे एक हिडन एरिया देखने मिल जाता है इस साइड में, तो अगर आपको अपने फोन को चार्ज करना है और पावर बैंक को आपको कैरी नहीं करना है तो सिंपली यहाँ से केबल को डाल दीजिए और अपने पावर बैंक को Bag के अंदर ही रखिए, जिससे आप अपने पावर बैंक को यूज कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए और आपको उसे कैरी भी नहीं करना पड़ेगा। ऑलराइट गाइस, तो सारी चीजें मैंने इसके अंदर रख दी, जो जो चीजें मैंने आपको बताई थी। और भाई सारी चीजें डालने के बाद में आप देख सकते हैं ये बहुत ज्यादा मोटा नहीं लग रहा है, बट हाँ शूज रखने की वजह से इसका हाइट थोड़ा सा एक्सटेंड हो चुका है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि भाई इसकी कैपेसिटी 35 लीटर, लेकिन शूज रखने का कंपार्टमेंट आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है, जिसकी वजह से जो इसकी कैपेसिटी है वो थोड़ी सी बढ़ के 40 लीटर हो जाती है। तो अगर आपको शूज रखना है तो वो भी यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है। लेकिन इतने सारी चीजों को ऐड करने के बाद भी कहीं से भी Bag बहुत ज्यादा भारी या फिर बहुत ज्यादा बल्कि नहीं लग रहा है। आप देख सकते हैं ये काफी पतला लग रहा है और साथ में भाई जो ओवरऑल इसका लुक है वो भी काफी अच्छा निकल के आ रहा है। तो अगर आपको ट्रैवल वगैरह करना है then definitely भाई ये मस्ट have bag हो जाता है, जहां पे आपको कई सारे कंपार्टमेंट देखने मिल जाते हैं। और साथ ही जैसे कि मैंने आपको बताया कि मुझे ट्रैवल करना होता है, 2-3 दिनों के लिए कभी कभी बाहर जाना होता है, तो ऐसे केस में ये backpack काफी परफेक्ट हो जाता है मेरे लिए। जितने मेरे रिक्वायरमेंट है उन्हें ये ईजिली फुलफिल कर देता है। काफी स्पेशियस है, काफी सारे कंपार्टमेंट देखने मिल जाते हैं और क्वालिटी भी आपको वहाँ पे काफी अच्छी देखने मिल जाती है। अगर आप ट्रैवल करें, होटल वगैरह में रुक रहे हैं, तो आपको वहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपके कपड़े हैं उन्हें रखने के लिए काफी अच्छा खासा एक स्पेस देखने मिल जाता है। लेकिन उसके अलावा अंडरगारमेंट के लिए अलग से डिपार्टमेंट और साथ में जिन कपड़ों को आपने वॉश कर दिया है उसे रखने के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट देखने मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात हो जाती है। सारी छोटी छोटी चीजों का काफी अच्छे से यहाँ पे ध्यान रखा गया है इस Backpack के अंदर। ऑल्सो इतनी सारी चीजें होने के साथ में, यानी स्पेशियस होना, साथ में कंपार्टमेंट कई सारे हैं, चेन्स की क्वालिटी अच्छी है, लेकिन साथ में भाई ओवरऑल जो यहाँ पे material use किया गया है उसकी भी क्वालिटी काफी अच्छी है। साथ में आपको बैक साइड में जब आप Bag को होल्ड करोगे अपने शोल्डर पे तो उसके लिए जो पैड्स वगैरह देंगे उनकी भी क्वालिटी अच्छी है। एंड ओवरऑल भाई काफी इनोवेटिव टाइप का मुझे यहाँ पे ये Bag लगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था मुझे एक ऐसा Bag चाहिए था जिसमें स्पेस काफी सारा हो और साथ में भाई मुझे ट्रैवल वगैरह करना रहता है 2-3 दिनों के लिए, तो मैं ऐसे टाइम पे ऐसे Bag को कैरी कर सकूं जहां पे मेरे बहुत सारी चीजें आ सके, चाहे फिर मेरा Laptop हो गया, बाकी के गैजेट्स हो गए और जितने भी नेसेसरी चीजें वो सारी मैं इस पे कैरी करके घूमूंगा। बाकी गाइस आप लोग कमेंट बताना कि आपको ये Backpack कैसा लगा, ये इनोवेटिव 35 features के साथ में आने वाला स्पेशियस Backpack और इतने सारे कंपार्टमेंट के साथ में आने वाला ये Backpack आप सभी को कैसा लगा। और सबसे लास्ट में आप सभी को बता दूं कि जो इसकी प्राइसिंग है वो है ओनली 2699 रुपीज। तो अगर आप भी अपने लिए एक न्यू Backpack लेने का प्लान कर रहे थे और इस पर्टिकुलर Bag को बाय करना चाहते हैं तो इसका डायरेक्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन देखने मिल जाएगा, जहां से डायरेक्टली आप इस Bag को बाय कर पाएंगे। बाकी भाई इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ में, फैमिली मेंबर के साथ में, जो भी Backpack वगैरह लेना चाहते हैं उन सभी के साथ में, और कमेंट बताना कि आपको ये Backpack कैसा लगा। और मैं ऐसे ही इनोवेटिव प्रोडक्ट के रिव्यू लेके आता रहता हूं, तो अगर आपको ऐसे और वीडियोस देखने हैं then make sure channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करने के साथ साथ ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। और मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।